जय श्री राम, जय माता दी। बहुत बहुत स्वागत हमारे इस खास कार्यक्रम एस्ट्रो Ramavtar Mishra। आज हम लेकर आए सिंह राशि जनवरी माह 2025 का राशिफल। जनवरी माह सिंह राशि वालों को कैसा रहने वाला है, बहुत आपको इंतजार था कि हमारे प्रथम वर्ष मतलब प्रथम महीना कैसा रहने वाला है और कैसे कैसे हम जीवन में आगे बढ़ना चाहते हैं, तो हम बताना चाहते हैं। आप समझिए, देखिए और सुनिए। इस वीडियो, वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और सभी को भेजें ताकि उनका भी कल्याण हो और आपको भी इसमें सफलता और अच्छी जानकारी प्राप्त सदा होती रहे, ऐसी हमारी भावना है, कामना है। सबसे पहले सिंह राशि के स्वामी सूर्य होते हैं। सूर्य एक अग्निग्रह होते हैं। सूर्य ग्रह में एक राजा होता है और राजा के सामने प्रजा झुकती है, राजा नहीं झुकता, ध्यान देना। ऐसे व्यक्ति के अंदर थोड़ा सा ईगो या थोड़ा सा एक मन में थॉट रहता है कि हम किसी के सामने झुके ना, ना हाथ फैलाएं। ये ऐसे व्यक्ति बहुत इमोशनल भी होते हैं और ईमानदारी के सामने सदाए काम करना चाहते हैं। गलत लोगों के साथ इनका कोई रिश्ता नहीं रहता है। अच्छे लोगों से, चाहे गवर्नमेंट हो, मंत्री मिनिस्ट्री हो या कहीं ना कहीं न्यायपूर्वक हो, ऐसे व्यक्ति पसंद करते हैं। सिंह राशि वालों के लिए इस माह में कैसा रहने वाला है हेल्थ, देखिए जनवरी माह 2025 में आपका जो हेल्थ है अच्छा रहेगा। थोड़ा सा आपको ध्यान देना है क्योंकि आपकी हड्डियों में दिक्कत हो सकता है। विटामिन डी, बी ट्वेल्व की कमी आपके हड्डियों में आ सकती है या आपके शरीर में आ सकती है, इस पर आप विशेष ध्यान देना है। थोड़ा धूप ज़्यादा आपको लेना है और धूप कैसी लेना है, पीठ के पीछे धूप कभी भी जो है ना हड्डियों में जाने से अच्छा होता है कि बहुत ज़्यादा अंदर जाने के लिए धूप के लिए विटामिन डी के लिए पीठ के पीछे धूप लेना चाहिए, उससे ज़्यादा बेनिफिट मिलता है। अब हम बात करते हैं आपके दोस्तों कुटुंब के लिए। ऐसा व्यक्ति परिवार के लिए सदा ऋणी होता है, करने के लिए खड़ा रहता है, लेकिन आप सब कुछ करते आपको सफलता मिल जाती है लेकिन यश नहीं मिलता है। तो यश की आप चिंता ना करें, आपको आशीर्वाद बड़ों बड़ों का मिलता रहेगा, आप आगे बढ़ते चले जाएंगे। पराक्रम की बात करें तो आप बहुत जल्दी ज़्यादा आप ईमानदारी के साथ काम करेंगे उतना आपको यश नहीं मिलता है। अब कोई तरीके से आप एसटीडी कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, तो उसमें आपको विशेष ध्यान देना है कि आपके लिए कैसे सफलता मिलेगी। जैसे आप याद करते हैं, उसमें कंपटीशन में बैठते हैं, आपको याद हो जाता है, फिर लास्ट में भूल भी जाते हैं। तो कोशिश जो पढ़ाई का समय बताया गया है ब्रह्म मुहूर्त में 4 से 6, यानी सुबह 4 बजे से 6 बजे तक आप पढ़ाई करेंगे और ईस्ट में बैठकर या नॉर्थ में मुख करके पढ़ेंगे तो आपको अच्छी सफलता मिलेगी। वैसे आप बहुत होशियार हैं और बहुत ज़्यादा अच्छे दिमाग वाले हैं, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं आप कंफ्यूज हो जाते हैं अपने आप में भी और दूसरों की बातों में भी। अब हम बात करते हैं जो आपके इष्ट देव, इष्ट देव जो आपके रहेंगे वो सूर्य रहेंगे। आपके जो राशि स्वामी हैं वो सूर्य रहेंगे। सूर्य को आपको हर दिन अर्घ देना है। अर्घ में क्या क्या डालना है, तांबे के लोटा में जल, रोली, चावल और गुड़ और गंगा जल मिलाकर आपको अर्घ देना है। ओम घृणी सूर्याय नमः। इस तरह आप डेली अर्घ देंगे तो आपकी आंखों की दिक्कत कभी नहीं आएगी आपको, और आपको व्यापार में, आपकी नौकरी में या विद्यार्थी में आपको सफलता मिलेगी। कोई भी काम करें पूरा करें, अधूरा ना करें, उसको करने के बाद आगे बढ़ें। जीवन में जिसकी गारंटी लें उसके साथ भरोसा ज़्यादा ना करें, किसी को उधार पैसा ना दें। और अचानक से कोई यात्रा बनती तो यात्रा में आपको जाना है जिससे आपको सफलता मिलेगी। कोशिश ये करें कि जीवन में साझेदारी के साथ यदि काम करते हैं तो उसमें आपको सफलता ज़्यादा मिलेगी और कहीं ना कहीं जीवन में निराश ना रहें, सदा आप खुश रहें और पिता की सेवा करें। जितना पिता की सेवा करेंगे, मान सम्मान करेंगे, उतना आप आगे रहेंगे। इस चैनल के माध्यम से समय का अभाव होता है, कोई भी आपका क्वेश्चन है, कोई भी आप पूछना चाहते हैं तो हमारे चैनल के माध्यम से नंबर दिए हुए संपर्क कर सकते हैं। देखिए, ज्योतिष शास्त्र भूत भविष्य वर्तमान तीनों बताता है, जो आपके अंधकार से प्रकाश की ओर ले जाएगा। आप जीवन में खुश रहेंगे, परिवार के साथ, व्यापार के साथ, नौकरी के साथ, और पूरे जीवन में आप निराश नहीं रहेंगे। ऐसी हमारी शुभ आशीर्वाद कामना है। जय श्री राम, जय माता दी।